नमस्कार दोस्तों तो इन्फिनिस के तरफ से बहुत ज्यादा बड़ीया स्मार्पोन बाहर के देश में लॉंच हो चुका है आज शाम को और का जड़ी कि अगले एक या देर माने के अंदर डेफिनिटली इंडिया पे लॉंच होगा और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा जैसे कि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि कुछ स्मार्पोन ऐसा होता है जो कि देखने सी लग रहा है कि आभी उसे ले ले लेना चाहिए फोर इजमपेल ऐको जिट्सेय फाइटा अभीभी तेазर के अंदर बेस अल्रों गेमें स्मार्पोन है रिस्ली लॉंच होए था पो को एब सुराइचली सतरेशे अल्र लॉन बाले समार्पोन एजो इन्फिनिक्ष का न्या जो फोन ओलान चोई जिसका नामे इन्फिनिक्स Note 12 Pro ये 15,000 रुपाई के अंदर सबसे best all-run बला स्मार्टफोन होगा तो इस वीडियो मैं आपको एई चीज बता हूँगा कि ये जो नया बला इंफिनिस का फोन लॉंच हुआई इसका full specification और कप तक और किस प्राइस बन में इंडिया पे लॉंच होगा तो चले शुरू करते हैं आज का वीडियो भीना कोई बाक्त का बार आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैजरल चनल पे नहे हैं और ऐसी स्मार्टफोन रिलिटेट वीडियो डेली देखना चाहते तो गैजर रोचाम को सब्सक्राइब बिल्कुल इमत भुलिएगा पहलो तुम बात करने के स्मार्टफोन के डिजाइन के बार में तो जैसे कि देख सकते हैं जो स्मार्टफोन पीछे से एक्सेक्ली आसा डिजाइन होगा मज़न क्या सब्सक्राइब इस से पहले भी इंफिनिस के हर एक नया सीरीस के साथ जैसा हमें नया डिजाइन मिलता है एक्सेक्टी सेम चीज़ इस बार भी हमें देखने को मिलेगा तो यह स्मार्टफोन का ठीकने से 7.8 मिलिमीटर और इस निट्स दका मैक्सिमम ब्राइटनेस इसके डिस्प्ले का जो नौच भॉप को मिलेगा डिव ड्रप स्टाइल उसके साथ 89 पर स्क्रीन टू बोड़िया लगा प्रोसेशर के अगर बात करें यह एक्चुली दुनिया का पहला स्मार्टफोन है जिसमें आपको हीलियो जी न 99 के साथ अल्रेडी बहुत सारे प्रोसेशर का कॉमपर्जिन भीडियो बना दिया है आप चैनल के साज बटन में साज करके देख पाएंगे केमरी अगर बात करें आपको से मिलेगा 108 मेगा पिक्सल का डियार कैमेरा उसके साथ 2 मेगा पिक्सल का टोटल दो सेंसर अब यह ज स्मार्टपन आपको डूटल दो विरेंट पी मिलेगा आठ एक्सो अटेस जीबी और आठ टू फिप्टीस जीबी इसका र्याम का क्कॉलिटी होगा एल पीडी डियार फूरेक्स मेमोरी का क्कॉलिटी होगा ईवेपेस 2.2 और इसके साथ डिफिनिटल आपको मिलेगा 2 प् पीचर के बात करता आप कोई से मिलेगा डूएल स्टेडियो स्पीकर जिसके साथ होगा DTS HD audio का सार्टिविकेशन साइड मोंडरी फिंगर प्रिस सेंसर 3.5 जैक एनिपसी और एंड्रेट 12 होगा आउट आप दा बॉक्स तो अब जो सबसे में जीज इंडिया में कब तक लॉट्च होने बाला तो देखे जित्ता मुझे लग रहा है इंडिया पे लॉंच होने पर अभी भी देर माइन के आसपास बाकिए तो मेरे ख्याल से नौबर आत्री शुरू होने से पहले मादब बीग बिलियों डेज शुरू होने से पहले साह देवाला स्मार्पोन 16,000 रुपए के आसपास लेकिन उसके साथ अगर हम इसके आठ एक्सवाटेंसी भी भी बार में बात करें डेफीनिट उसके कम में लॉंच होगा तो मतलब क्या सकते ही एजो फोन इंडिया पे जब आएगा प्राइस होगा वोई 14-16,000 रुपए के आसपास तो अभी हार वी दिस्प्ले 6.7 इंच, FHD+, Super AMOLED डिस्प्ले मादा मुझे इदर कोई कॉप्रेट नहीं प्रोसेसर, Helio G99 प्रोसेसर, मादा समाझ दीजे, Helio G96 प्रोसेसर बहुत ही बड़िया लेकिन धुरसाँ ज्यादा बैटरी कॉन्जूम करता है क्योंके वो 12 नानोमीटर प्रोसेसर पे और और भी जादा ऑप्टिमेस्ट प्रोसेसर है, मादम कह सकती कि जो Helio G99, Helio G96 का एक अच्छा वाला अप्ग्रेडर भर्षान है, तो मादा प्रोसेसर भी मुझे बहुत ही बड़िया लगा, कैमेरा, इसका जो मेन एक्सवार्ड मेगापिक्सल कैमेरा सब कुछ इस Infinix Note 12 Pro में हमें देखने को मिलेगा, तो इसलिए भीडियो का आकर में मैं बाद सब को एकी चीस कहना चाहूंगा, अगर according to leaks, यह जो स्मार्टपोन इंडिया पे 15,000 के आप पास लांच होता है, तो मैं definite के पहली सेल में से लेके आप लोकर इसका डिब्यू देन न चाहेंगे, इसके बादे मुझे जो कॉंशन ने काना बिल्कुली मत भूलिएगा, तो मिलते अगली वीडियो पे तब तक, स्टेट उने और अलो सी मेंबर, ठींग पोजिटीव, बी पोजिटीव, थेंक यू